फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए दिवाली स्पेशल इंस्टेंट बनने वाली जो चार अलग अलग तरीके की मिठाई की रेसिपी लेकर आई हूँ। बिना गैस चलाए हम इसको बनाने वाले हैं। खाने में ये बहुत टेस्टी बनती हैं और इन्हें बनाने के लिए आपको कोई ज़्यादा ना इंग्रेडिएंट की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बहुत ही कम सामान में आप इसे बनाकर तैयार कर लोगे। तो उम्मीद करती हूँ आपको आज की ये सभी recipes हैं अच्छी लगेंगी। अच्छी लगी तो इन्हें लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फिर इनको बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम जिस मिठाई को बनाने वाले हैं, इसे बनाने के लिए हमने एक कप लेनी है भुनी हुई मूंगफली। मूंगफली का जो छिलका ना वो उतरा होना चाहिए, तो बहुत ही ईजिली ये आपको मार्केट में मिल जाएगी। अब हम इसको ना एक मिक्सर जार में डाल लेंगे और आपने इसको रुक रुक के चलाते हुए ना उतनी देर पीसना जब तक इस तरह का इसका टेक्सचर नहीं आ जाता। अपने आप ये जो मूंगफली का घी या ऑयल होता है ना वो रिलीज़ कर देती है और इस तरह से बहुत एक स्मूथ सा हमारे पास इसका पेस्ट बन जाएगा। अब इसको एक बर्तन में निकाल लेंगे और इसमें हम तीन से चार चम्मच डालेंगे पिसी हुई चीनी। मैंने इसमें बूरा चीनी डाली है, आप नॉर्मली जो घर पर चीनी होती है उसको भी पीस कर डाल सकते हैं। बस बूरा चीनी डालने से ना इसका जो टेक्सचर है वो बहुत अच्छा दानेदार आ जाता है। तो चीनी को भी हमने इसमें मिला दी है। अब हम इसमें डालेंगे दो से तीन चम्मच मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर आप इसमें कोई भी यूज़ कर सकते हैं। स्किम्ड मिल्क पाउडर मैंने इसके लिए यूज़ किया है। और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे नारियल का बुरादा। तो ये जो आपने चार से पाँच चम्मच इसमें डालना है और थोड़ा सा हम इसमें डाल रहे हैं ऑरेंज फूड कलर। बिल्कुल ऑप्शनल है, आप कलर डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। दो चम्मच हम इसमें डाल रहे हैं बादाम और काजू का पाउडर। बादाम और काजू को मैंने पीस कर रखा हुआ है, वो इसमें डाल दिया है और इन सबको अब हम अच्छी तरह से मिलाएंगे। तो एक ना हमने इसका बिल्कुल सॉफ्ट सा जो डो है तैयार कर लेना है। अब हम इसमें बाइंडिंग के लिए डालेंगे बिल्कुल जो उबला हुआ और बिल्कुल ठंडा दूध। गर्म दूध आपने यूज़ नहीं करना, फ्रिज में रखा हुआ ठंडा दूध आपने इसमें डालना है और दूध बिल्कुल थोड़ा थोड़ा करके डालना है, जिससे बस इसमें एक बाइंडिंग आ जाए और सॉफ्ट सा हमारे पास इस तरह से मिक्सचर तैयार हो जाए। अब हम इसका एक रोल बना लेंगे और उस ऊपर से ना उसको हल्का सा प्रेस करके इस तरह से देखिए शेप दे देंगे। इसके बाद हमने एक फॉइल पेपर लेना है और फॉइल पेपर में इसको अच्छी तरह से कवर करके ना आपने इसको एक से दो घंटे के लिए फ्रिज में रख देना है। मैंने इसको है जो एक घंटे के बाद ही निकाल लिया और इतने टाइम में ना अच्छी तरह से ये देखिए मिठाई हमारी जम चुकी है। अब इसके ऊपर ना हम थोड़ा सा लगाएंगे चांदी का वर्क। गार्निशिंग आपको जैसे भी अच्छी लगे आप कर सकते हैं। चांदी का वर्क लगाना इस पर बिल्कुल ऑप्शनल है। और अभी हम इसके पीसेस कट कर लेंगे और कट करने से ही आपको पता चल रहा होगा बहुत ही सॉफ्ट ये वाली मिठाई है जो बनकर तैयार होती है। और अभी मैं आपको इसको ना तोड़कर इसका टेक्सचर भी दिखाती हूँ। और ये वाली जो मिठाई है आप इसको पाँच से छः दिन के लिए फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। फ्रीज़र में नहीं रखना, फ्रिज में आप इसको है जो एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर सकते हैं। तो इसी तरह से हम जो दूसरी मिठाई बनाने वाले हैं ये भी खाने में बहुत टेस्टी बनती है। तो इस मिठाई को बनाने के लिए हमने सबसे पहले दो कप लेना नारियल का बुरादा यानी डेसिकेटेड कोकोनट। नाप के लिए आपने कोई भी एक कप या कटोरी सेट कर लेना और इसको हम एक खुले बर्तन में डाल लेंगे। अब हम इसमें आधा कप डालेंगे मिल्क पाउडर, और इसी के साथ हम इसमें है जो आधा कप डालेंगे पिसी हुई चीनी। मीठा आप चाहें तो थोड़ा ज़्यादा भी कर सकते हैं और थोड़ा सा हमने इसमें डाल दिया हरी इलायची का पाउडर। अब इस सबको एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। इसके बाद अब हमने ना इसमें थोड़े से डालने हैं ड्राई फ्रूट्स। मैंने इसमें पिस्ता डाला है, आप बादाम, पिस्ता, काजू, किशमिश जो भी आपको अच्छा लगता है वो इसमें डाल सकते हैं। थोड़ा थोड़ा करके हमने इसमें उबला हुआ और बिल्कुल ठंडा दूध डालना है। एकदम से ज़्यादा दूध नहीं हमने इसमें डालना, उतना दूध डालना है जिससे इसका एक सॉफ्ट सा डो है जो बनकर तैयार हो जाए। तो इसमें ना ज़्यादा दूध नहीं लगता, आपने इस चीज़ का ध्यान रखना, बस थोड़ा थोड़ा करके इसमें दूध डालना। तो हमने देखिए इसमें थोड़ा सा दूध डाला सा उतने से ही ये देखिए सॉफ्ट सा इसका डो बनना स्टार्ट हो गया। तो ये इसकी बाइंडिंग आ रही है। अब हम इसमें और दूध नहीं डालेंगे और इसको इस तरह से देखिए अच्छी तरह से ना हमने इसका एक सॉफ्ट सा टेक्सचर ले आना है। अब पहले तो आपने इसको तीन हिस्सों में बराबर बांट लेना है इस तरह से। तो ये हमने इसको तीन हिस्सों में बांट लिया। अभी हम जो इसका एक हिस्सा है उसको तो अलग रख देंगे और जो बाकी वाले दोनों है ना उसमें हमने डालना है थोड़ा सा पिंक फूड कलर। आप जिस भी कलर में इसको बनाना चाहते हैं वही कलर इसमें डाल सकते हैं। मैंने थोड़ा सा इसमें पिंक कलर डाल दिया और इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। तो ये हमारे पास एक जो इसका मिक्सचर है वो पिंक कलर का तैयार हो गया और एक वाइट। अभी हमने ना इसकी बिल्कुल छोटी छोटी जैसे टिक्कियाँ बनाते हैं ना, छोटी सी बॉल बनाकर इस तरह से आपने उसको हल्का सा प्रेस कर देना है। तो इसे बनाने के लिए हमें जो एक मिठाई का पीस बनाएंगे ना उसके लिए दो इस तरह से पिंक छोटी टिक्कियाँ और एक हमें वाइट चाहिए। तो ये हमने देखिए पहले तीन बना लिए हैं। अब आपने पहले पिंक वाली टिक्की रखनी है, उसके ऊपर ये वाइट पोर्शन, फिर उसके ऊपर पिंक इस तरह से रख देना। और इसको ना अपने हल्के हाथों से घुमाते हुए जैसे पेड़े की शेप देते हैं उस तरह से इसको आपने एक शेप दे देनी है। तो बहुत ही बढ़िया त्यौहार वाली जो हमारी जो मिठाई है ना बनकर तैयार हो जाती है। सारे पीसेस हमने बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब आप इसकी गार्निशिंग जैसे भी चाहें कर सकते हैं। मैं इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा लगा रही हूँ चांदी का वर्क और साथ में हम थोड़े से ड्राई फ्रूट्स हैं ना बारीक कट करके वो भी लगा देंगे। और ये हमने इस पर थोड़े से ना जो खसखस आती है पॉपी सीड्स वो लगा दिए। गार्निशिंग आपको जैसे भी अच्छी लगती है ना आप वैसे ही कर सकते हैं। और थोड़े से मैंने इसके ऊपर बारीक कटे हुए पिस्ता लगा दिए। आप बादाम को बीच में से कट करके लगा सकते हैं, काजू इसके ऊपर लगा सकते हैं। तो ये वाली मिठाई है बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार हुई है और इसको भी आप आराम से जो पाँच से छः दिन के लिए फ्रिज में एक एयर टाइट कंटेनर में ना स्टोर करके रख सकते हैं। इसी तरह से हम जो नेक्स्ट मिठाई बनाने वाले हैं ये भी खाने में बहुत लाजवाब बनती है, बच्चों को ये बहुत ही पसंद आने वाली है। तो इसे बनाने के लिए हमने दो पैकेट लेने हैं जो चॉकलेट क्रीम बिस्किट आती है। इसमें आपने जो फ्लेवर लेना है वो चॉकलेट क्रीम बिस्किट ही लेना है और क्रीम वाले बिस्किट होने चाहिए। तो अभी हमने ये दो पैकेट बिस्किट लिए हैं, ये बिस्किट निकाल लेते हैं और इसमें से टोटल ट्वेंटी फोर जो बिस्किट्स हैं वो निकले हैं। इनको हम एक मिक्सर जार में डाल लेंगे और इसको हमने अच्छी तरह से पीस कर इसका एक फ़ाइन पाउडर है जो वो तैयार कर लेना है।
तो जितने भी बिस्किट थे देखिए उनको हमने पीस लिया है और इस तरह से हमारे पास है जो एक पाउडर बनकर तैयार हो गया। जब हम इसको साथ में क्रीम में क्रीम वाले बिस्किट को पीस देते हैं ना, टेस्ट बहुत बढ़िया इनका आता है। अभी हम इसको एक खुले बर्तन में निकाल लेंगे और इसमें हम डालेंगे तीन चम्मच नारियल का बुरादा, डेसिकेटेड कोकोनट। अगर आपको इसका फ्लेवर अच्छा नहीं लगता आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन ये थोड़े से इंग्रेडिएंट डालने से ना इसका टेस्ट है जो वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इसको हमने साथ में ही मिला दिया है। अब हम इसमें ना दो से तीन चम्मच डालेंगे पिसी हुई चीनी। बिस्किट काफ़ी मीठे हैं तो आप डालना चाहते हैं चीनी इसमें डाल सकते हैं, स्किप करना चाहते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। थोड़े से हमने इसमें डाल दिए हैं बारीक कटे हुए बादाम और पिस्ता और इन सबको हम अच्छी तरह से मिला देंगे। ड्राई फ्रूट्स आपको जो भी पसंद हो ना आप वही इसमें डाल सकते हैं। और थोड़ा थोड़ा करके अब हम इसमें डालेंगे उबला हुआ और फ्रिज का ठंडा दूध। और इसका भी हमने ना एक सॉफ्ट सा जो डो दे तैयार करना, तो थोड़ा थोड़ा करके हमने इसमें दूध डालना है। तो ये हमने इस तरह से देखिए इसका एक सॉफ्ट सा डो तैयार कर लिया। अब हम इसका एक रोल बना लेंगे और इसको ना फॉइल पेपर में कवर करके हमने एक से दो घंटे के लिए फ्रिज में जो सेट होने के लिए रख देना है। तो इस तरह से हमने देखिए अच्छी तरह से इसको कवर कर लिया है और मैंने इसको है जो दो घंटे के बाद फ्रिज में से निकाला है। और अभी हम देख लेते हैं, ये देखिए बिल्कुल अच्छी तरह से ये जम चुकी है। अब हम इसके जो पीसेस कट कर लेंगे, तो थोड़ा सा हमने इसके ऊपर जो चांदी का वर्क लगा दिया। तो पीसीज है जो आप इत, इस इस तरह से देखिए इतने एक साइज़ के इसके जो कट कर लेंगे। आप चाहें तो इसको बर्फ़ी की तरह भी जमा सकते हैं। तो ये वाली मिठाई भी बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार हुई है। इसको भी आप हफ्ते के लिए जो फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। आ, इसी तरह से ये जो हम बनाने वाले हैं इंस्टेंट पेड़े, ये भी खाने में बहुत लाजवाब बनते हैं। तो इन्हें बनाने के लिए हमने दो पैकेट जो है पार्ले जी बिस्किट के लेने हैं और दस रुपये वाली ये पैकिंग है। जितने भी बिस्किट हैं हम सारे निकाल लेंगे और इनको हमने एक मिक्सर जार में डालकर ना पीस कर इसका एक फ़ाइन पाउडर है जो तैयार कर लेना है। तो जितने बिस्किट हैं हमने इन सबको देखिए पीस लिए है और इस तरह से हमारे पास इसका एक फ़ाइन पाउडर है जो बनकर तैयार हो गया। इसको एक खुले बर्तन में निकालेंगे और अब हम इसमें एक चम्मच डालेंगे कोकोआ पाउडर। ये भी आपको बहुत ईजिली मार्केट में मिल जाएगा, इससे फ्लेवर बहुत बढ़िया आ जाता है और इन सबको अच्छी तरह से मिला देंगे। अब हम इसमें तीन चम्मच डालने वाले हैं पिसी हुई चीनी। इसको भी साथ में मिक्स कर देंगे। आप चीनी है जो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें थोड़ी कम ज़्यादा कर सकते हैं और दो चम्मच हम इसमें डाल रहे हैं मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर जो छोटे वाले मार्केट में पाउच आते हैं ना डेयरी वाइटनर, वो भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। और थोड़ा सा हमने इसमें डाल दिया बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट्स और इन सबको अच्छी तरह से मिलाने के बाद थोड़ा थोड़ा करके इसमें हम डालेंगे उबला हुआ और फ्रिज का ठंडा दूध और इसका हमने एक सॉफ्ट सा डो पहले बना लेना है। अब हम इसके बनाएंगे पेड़े। आप चाहें तो इसके रोल भी बना सकते हैं, बर्फ़ी की तरह इसको जमा सकते हैं, इस तरह से देखिए इसके पेड़े बना सकते हैं।
तो बहुत ही बढ़िया ये पेड़े हैं जो इंस्टेंट बनकर तैयार हो जाते हैं। थोड़ा थोड़ा हमने इसके ऊपर जो चांदी का वर्क लगा दिया और साथ में बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट्स भी लगा देंगे। और ये वाले जो पेड़े हैं ना, खाने में बहुत टेस्टी बने हैं और इसको भी आप आराम से जो पाँच से सात दिन के लिए फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको आज की ये recipes अच्छी लगी होंगी। जल्दी हम लोग मिलेंगे और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, अपनी फैमिली का ध्यान रखिए।